आज की इस लेक्चर के इंदर हम बात करेंगे अगर आप ऐसी वेबसाइट बनाना जा रहे हैं जिसके उपर मेंबर्शिप आप ओफर कर रहे हैं मतलब लोग आएं मेंबर बने वहां पर साइन अप करें उस वेबसाइट के उपर कुछ पेमेंट करें और उसके बाद वो उस स्पेस्फिक कॉंटेंट जो है वो एक्सेस कर पाएं असलाने कुम आई होव आप सब लोग खेरियत से होंगे आज की इस लेक्चर के इंदर हम बात करेंगे अगर आप ऐसी वेबसाइट बनाना चाह रहे हैं जिसके उपर मेंबर्शिप आप ओफर कर रहे हों मतलब लोग पर कुछ पेमिंट करें और उसके बाद वोस वेबसाइट का स्पेस्फिक कॉंटेंट जो है वो एकसर कर पाएं तो इस तरह का अगर सिस्टम आप बनाना चाह रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास दो क्लागिन यहां पर वैसे अवेले बैल तो काफी सारे अप्लागिन यह तो बहुत सा अच्छे रिलाइबल हैं फ्री हैं जो मैंने खुद भी यूज किया हैं उनको बारे में मैं आपको बताऊंगा तो सबसे पहले हमारे पास यहां पर है अल्टीमेट मेंबर्स अगर मैं इसको सर्च करूं तो यह वला प्लागिन आपके तमाम काम कर देगा जो भी एक मेंबर्शिप वैबसाइट में होते हैं और उसके इलावा हमारे पास एक और प्लागिन है मेंबर्स तो यह भी एक प्लागिन है जो के बहुत ज्यादा अच्छा है और मेंबर्शिप वैबसाइट बनाने के लि करें पेमिट करने के बाद वो स्पेस्टिक को साथ की वेबसाइट से अक्सेस कर रहा तो यह प्लाइइन्स उनके लिए यूसफील थाइप सकते हैं तो आई होग आपको समझ आई होगी कि किस तरह से एक मेंबर्शिप वेबसाइट के अंदर कौन से प्लाइज आप यूज करते हुए वह फंक्शनलेटी अचीव कर सकते हैं तो में तैंचले नेक्स लेक्चर के अंदर तिल नंकीप लेर निंग कीप एक्स्प्लोरीं और लापिस